नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त इंजीनियर अभिषेक सिंह और आप देख रहे हैं Civil Engineering Support. दोस्तों, अगर आप अपने लिए सपनों का महल यानी कि घर बनवा रहे हैं और आपके किसी एरिया में 9 बाई पंद्रह का कॉलम अगर डालना है दोस्तों, तो आज मैं आपको पूरी जानकारी देने वाला हूं विथ ring size और साथ ही साथ किस तरह से ring का बनावट होता है। चूँकि 9 बाई पंद्रह वाले कॉलम में ring का तरीका थोड़ा सा अलग हो जाता है दोस्तों। पूरी जानकारी दूंगा, डिटेल में दूंगा, आप इस वीडियो पे बने रहिए, बहुत छोटा वीडियो होने वाला है दोस्तों। अगर बात कर ली जाए ring size का, तो ring size दोस्तों कॉलम का size है, उसमें कवर ब्लॉक अगर माइनस करते हैं तो हमारा ring का size आता है। तो जाहिर सी बात है हमें कॉलम को फुल लेंथ जो है वो 9 बाई पंद्रह का होने वाला है। इसमें कॉलम में दोस्तों 40 एम एम का चारों तरफ से आपको कवर ब्लॉक प्रोवाइड करवाना है। कवर ब्लॉक क्या होता है, कैसा होता है, कितने रुपए में मिलता है, उसका वीडियो मैं अलग से डाला हूं अपने चैनल पे, वहां जाके देख सकते हैं। अगर बात कर लेते हैं 40 एम एम माइनस करते हैं दोस्तों दोनों साइड से, तो जो कॉलम की लंबाई है दोस्तों वो ring की जो लंबाई है वो एक फीट यानी कि 12 इंच बचती है। वहाँ से यहाँ तक 12 इंच होता है दोस्तों। चौड़ाई की अगर बात करी जाए तो चौड़ाई आपको पता है कि जो हमारा दीवार है वो 9 इंच का होने वाला है, तो कवर ब्लॉक अगर माइनस करते हैं तो ये 7 इंच का बच जाता है दोस्तों। चलिए आपको मैं मेजरमेंट करके दिखा देता हूँ कि किस तरह से ये बनाया गया है और ring लगाने का जो तरीका है वो भी मैं आपको बता रहा हूँ। ये देखिए, ये 7 इंच का आपको दिखेगा। मैं जूम करता हूँ दोस्तों, ये देखिए, ये ऑटो फोकस ले लिया कहीं दूसरे जगह पे, ये 7 इंच का है। अगर बात करी जाए इसके लंबाई का, चलिए मैं आपको लंबाई भी दिखा देता हूं और उसके बाद ring बांधने का सही तरीका भी मैं बताऊंगा दोस्तों। ये देखिए, इसमें पूरे आठ सोलह एम एम के सरिया का इस्तेमाल किया गया है और ये देखिए 12 इंच यानी कि 1 फीट यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, 1 फीट ring का size है। तो यहाँ तक सब चीज़ क्लियर हो गया। बहुत से लोग दोस्तों link bar भी देते हैं, लेकिन मैं आपको बताता हूँ कि इस link bar से ज़्यादा बढ़िया इस तरह से अगर आप ring लगाते हैं ना, ये बहुत ज़्यादा मजबूती प्रोवाइड करता है दोस्तों। अगर आप बाहर से सिर्फ और सिर्फ बाहर से दोस्तों ring लगा देते हैं तो उसमें दिक्कत ये होता है दोस्तों कि वो जो ring रहता है वो बीच में जो रिइंफोर्समेंट रहता है बिल्कुल खाली हो जाता है, बीच खोखला हो जाता है दोस्तों। और इस तरह से आप दोस्तों दो ring का प्रयोग करें जो कि सात बाई नौ का होगा। सात बाई नौ का यहाँ तक है दोस्तों, ये यहाँ से लेकर के अगले तीसरा रॉड तक जा रहा है और एक ring उधर से तरफ से आएगा, उसका भी मेजरमेंट सात बाई नौ का रहेगा, वो लास्ट से लेकर के तीसरे रॉड तक दोस्तों आता है। तो कुछ इस तरह से अगर आप ring बंधवाते हैं, ring का डाया होगा आठ एम एम का, ठीक है, और एक ring से दूसरे ring की दूरी होगा छः इंच से आठ इंच के बीच में, वो डिजाइन पे वेरी करता है दोस्तों। तो कुछ इस तरह से अगर आप 9 by पंद्रह का कॉलम ढलवाते हैं तो आप टेक्निकली साउंड रहेंगे, आपका जो स्ट्रक्चर रहेगा मजबूत रहेगा। उम्मीद करता हूँ ये जानकारी आप इस्तेमाल करेंगे। धन्यवाद दोस्तों।